रानी, ये तो बारिश का मौसम है, लेकिन पता नहीं क्यों बारिश नहीं हो रही है। समय पर बारिश नहीं होने की वजह से हम किसान को बहुत नुकसान हो रहा है। हमारे लगाए हुए फसल नष्ट हो रहे हैं। इतनी तेज गर्मी है कि तालाब से भी धीरे धीरे पानी सूख रहे हैं। अगर समय पर बारिश नहीं हुई तो हमारे लगाए हुए सारे फसल नष्ट हो जाएंगे। हमें पानी पीने को भी नहीं मिलेगा। इतनी तेज गर्मी होने की वजह से सारे तालाब से, नदी से पानी सूख रहे हैं और अगर सही समय पर बारिश नहीं हुई तो पानी की बहुत किल्लत हो जाएगी।
आप सही कह रहे हैं, घर में तो एक बूंद पानी भी नहीं है, हमें पानी लाना होगा, लेकिन हम पानी कहाँ से लाएंगे?
रानी, गांव के पास ही एक तालाब है जहां अभी भी पानी है। चलो हम वहीं से पानी ले आते हैं, नहीं तो ज्यादा रात हो जाएगी तो हम पानी लाने के लिए नहीं जा पाएंगे, इसलिए अभी हमें पानी ले आना चाहिए।
इतना बोलकर रानी और रामू दोनों ही तालाब से पानी लाने के लिए निकल जाते हैं। जब रानी और रामू तालाब के पास पहुंचते हैं तो वो देखकर हैरान रह जाते हैं, क्योंकि उस तालाब से भी सारा पानी सूख जाता है। ये देखकर रामू बहुत चिंतित हो जाता है।
हे भगवान, ये सब क्या हो गया? मेरे जो थोड़े बहुत उम्मीद थे वो भी खत्म हो गए। मेरे पास एक ही रास्ता था कि मैं इस तालाब से पानी लेकर जाऊं, लेकिन अब ये तालाब भी सूख गया है। अब हम पानी कहाँ से पिएंगे रानी? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
आप परेशान मत होइए, हमारे तालाब का पानी गर्मी की वजह से नहीं सूखा है, बल्कि हमारे तालाब का पानी किसी ने चोरी कर लिया है। यहाँ आइए, ये देखिए, यहाँ पर एक पाइप लगा हुआ है। इस पाइप के जरिए किसी ने हमारे तालाब के पानी को चोरी कर लिया।
हाँ रानी, तुम सही कह रही हो, किसी ने हमारे तालाब की पानी को चोरी कर लिया है, लेकिन हमें ये पता करना होगा कि ये किसने किया है। इस पाइप के जरिए हम ये पता लगा लेंगे कि कौन है जिसने हमारे तालाब के पूरे पानी को अपने खेत में डाल लिया।
रामू और रानी जब आगे बढ़ते हैं तो वो देखते हैं कि उनके तालाब का पानी कोई और नहीं बल्कि उसी गांव के मुखिया ने चोरी किया है और वो तालाब के सारे पानी को अपने खेत में डाल लिया है।
रामू, तुम बुरा मत मानना, लेकिन मैं क्या करूं? इतनी तेज गर्मी में मेरे लगाए हुए सारे फसल नष्ट हो जाते, जिससे मुझे भारी नुकसान हो जाता। इसलिए मैंने तुम्हारे तालाब से पानी ले लिया और अपने खेत में डाल दिया।
लेकिन मुखिया जी, ये आपने ठीक नहीं किया। आपने मुझसे बिना पूछे मेरे तालाब का पानी ले लिया। आपको पता भी है कि मेरी फसल नष्ट हो रहे हैं, लेकिन मैंने अपनी फसल को बचाने के लिए तालाब का पानी इस्तेमाल नहीं किया। अब मेरे पास एक बूंद पानी नहीं है, मैं अपना घर कैसे चलाऊंगा, बताइए आप। रामू, तुम्हें ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। मेरी फसल बहुत ज्यादा थी और अगर वो नष्ट हो जाते तो मुझे भारी नुकसान हो जाता। तुम्हारे कितने ज्यादा फसल थे? ज्यादा से ज्यादा हजार के होंगे, नहीं तो दो हजार के होंगे, लेकिन मेरे बहुत ज्यादा थी, इसलिए मैंने तुम्हारे तालाब का पानी ले लिया। और हाँ, अगर मैंने तुम्हारे तालाब का पानी लिया है तो उसके लिए मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। बस अब मुझे और बहस नहीं करनी है।
इतना बोलकर गांव का मुखिया रामू को पैसे दे देता है और वहां से चला जाता है। ये देखकर रामू और रानी हैरान रह जाते हैं और वो अपने घर आ जाते हैं। तभी रानी रामू से कहती है, मुखिया जी ने हमारे साथ ठीक नहीं किया। उन्हें कोई हक नहीं है कि वो हमारी चीजों को हमसे बिना पूछे इस्तेमाल करे और बदले में हमें पैसे थमा दे। आपको नहीं लगता कि उन्होंने हमारे साथ गलत किया?
मैं अच्छी तरह जानता हूँ रानी कि मुखिया जी ने हमारे साथ बहुत गलत किया, लेकिन मैं क्या करूँ, वो गांव के मुखिया हैं और उनके पास बहुत सारा धन है। वो हम गांव वालों से बहुत ज्यादा अधिक अमीर है। उनके खिलाफ कोई नहीं बोलता है और अगर किसी ने उनके खिलाफ आवाज उठाई तो वो उन्हें गांव से बाहर निकलवा देते हैं। इसलिए मुखिया जी के खिलाफ कोई नहीं कहता है।
सुबह हो जाती है। रामू और रानी देखते हैं कि उनके घर में एक बूंद पानी नहीं है। तभी रानी रामू से कहती है, आप परेशान मत होइए, मैं भी पास वाले गांव के कुएं से पानी लेकर आती हूँ। इतना बोलकर रानी पास वाले गांव के कुएं से पानी लाने के लिए चली जाती है। रानी जब पानी लेकर वापस आ रही होती है तभी बारिश होने लगती है। बारिश आता देख रानी कहती है, इस गांव में कितना सुंदर बारिश हो रहा है और हमारे गांव में बारिश बिल्कुल भी नहीं हो रही है, जिस वजह से हमारे सारे फसल नष्ट हो रहे हैं। इस गांव में कितने सुंदर फसल उग रहे हैं।
इतना बोलकर रानी अपने गांव में आ जाती है। तभी वो रास्ते में एक बकरी को देखती है जो बेहोश गिरी हुई रहती है। ये देखकर रानी हैरान हो जाती है और वो तुरंत उस बकरी के पास आती है और बकरी से कहती है, क्या हुआ बकरी, तुम इस तरह से रास्ते में क्यों लेटी हुई हो? तुम्हें कोई परेशानी है क्या? हाँ, मुझे बहुत प्यास लगी है। अगर मुझे अभी पानी नहीं मिला तो मैं मर जाऊंगी। मुझे पानी पिला दो। तुम यही मेरा इंतजार करो, मैं अभी तुम्हारे लिए पानी लेकर आती हूँ। इतना बोलकर रानी तुरंत उस बकरी को पानी देती है। वो बकरी उस पानी को पीकर अपनी प्यास मिटा लेती है और रानी से कहती है, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, तुम्हारी वजह से मेरी जान बच गई है। अब तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? तुम तो एक साधारण बकरी हो, तुम मुझे क्या दे सकती हो? मैं एक साधारण बकरी नहीं हूँ, बल्कि एक मायावी बकरी हूँ। मेरी जान खतरे में थी, प्यास लगने की वजह से मेरी हालत बहुत खराब हो गई थी और तुमने मुझे पानी देकर एक नया जीवन दिया है, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। बोलो, तुम्हें क्या चाहिए? मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। मेरे गांव में समय से बारिश नहीं हो रहा है, जिस वजह से गरीब किसान को बहुत नुकसान हो रहा है। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे गांव में बारिश की व्यवस्था कर दो, ये मेरे लिए बहुत बड़ा उपकार होगा। ये तो तुमने मुझे बहुत कठिन काम बता दिया। तुम्हारे गांव में तो एक भी बादल नहीं है जिससे कि मैं तुम्हारे गांव में बारिश करवा सकूं। इसके लिए मेरे पास एक उपाय है। पास वाले गांव में अभी भी बारिश हो रही है। वहां पर आसमान में बहुत सारे काले बादल हैं। हम वहां से एक बहुत बड़ा वाला काला बादल अपने गांव में ले आते हैं, जिससे कि हमारे गांव में बारिश होने लगेगी। हाँ, ये करने में मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। इतना बोलकर वो बकरी एक सुंदर लड़की का रूप ले लेती है और अपने जादू से अपने हाथ में एक रस्सी ले आती है और उसे आसमान की ओर फेंक देती है। तभी वो रस्सी आसमान से एक काला बादल चोरी कर कर ले आता है। ये सब देखकर रानी हैरान हो जाती है और वो बकरी से कहती है, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कि तुम ये सब कुछ भी कर सकती हो। मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे गांव में बारिश आने वाला है।
आज से दो दिन के लिए ये बादल तुम्हारा है। तुम इस रस्सी को पकड़कर इस बादल को कहीं पर भी ले जा सकती हो और वहाँ बारिश करवा सकती हो। सिर्फ़ दो दिन के लिए? दो दिन के बाद क्या हो जाएगा? दो दिन से ज़्यादा तुम इस बादल को पकड़कर नहीं रख सकती हो। ये बादल जगह-जगह पर जाकर बारिश करेगा और इसके लिए तुम्हें इसे छोड़ना होगा। सिर्फ़ दो दिन के लिए ही तुम इसका इस्तेमाल कर सकती हो। ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मैं इस बादल का दो दिन के लिए ही इस्तेमाल करूँगी और हाँ, दो दिन बाद तुम अपने इस रस्सी को ले जाना। इस तरह रानी उस बादल को लेकर नदी और नाले के पास जाती है और वहाँ बारिश करवाती है, जिससे कि नदी और नाले भर जाते हैं। उसके बाद रानी बादल को तालाब के पास भी ले जाती है और अपने खेत में भी ले जाती है। अपने गांव के सारे गरीब किसान के खेत में भी रानी वो बादल ले जाती है और सभी के खेत में बारिश करवा देती है। इतना ही नहीं, रानी गांव के मुखिया को सबक सिखाने के लिए उसके भी खेत में उस बादल को ले जाती है और खूब सारा बारिश करवा देती है। इस तरह दो दिन बीत जाते हैं और फिर रानी उस रस्सी को मायावी बकरी को दे देती है। गांव के लोग अपने खेत में पानी देकर बहुत खुश हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ गांव का मुखिया जब अपने खेत में पानी भरा हुआ देखता है तो वो बहुत चिंतित हो जाता है और रोने लगता है। ये देखकर गांव के कुछ लोग और रानी मुखिया के पास आते हैं।
क्या हुआ मुखिया जी, आप इस तरह से रो क्यों रहे हैं? क्या करूं रामू, मैं तो बर्बाद हो गया। मेरे तो सारे फसल बर्बाद हो गए। मेरे खेत में इतना सारा पानी भर गया। अब मैं क्या करूं?
ये सब आपके कर्मों का फल है। आपने कभी भी गरीब किसानों के लिए कुछ अच्छा काम नहीं किया, बल्कि उनसे हमेशा दुर्व्यवहार किया और उनके ही तालाब से पानी चोरी कर कर अपने खेत में डाला बिना उनसे पूछे हुए। इसलिए भगवान ने आपको ये सजा दी है।